जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube Facebook channel astro aaj में। मित्रों, आज हम बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक पे चर्चा कर रहे हैं, singh rashi के वार्षिक राशिफल यानी साल 2023 में singh rashi की क्या घटना होगी। जो हमने कैलकुलेशन की है उसके अनुसार छह घटनाएं singh rashi के साथ में ग्रह गोचर के साथ वार्षिक राशिफल में होगी, यानी छह घटनाएं होने के योग बनते हैं। अब वो छह घटनाएं क्या है? <coughs> जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube Facebook channel astro aaj में। मित्रों, आज हम चर्चा करेंगे singh rashi के साल 2023 के वार्षिक राशिफल के बारे में। जो वार्षिक राशिफल हम लोगों ने तैयार किया है, ग्रह गोचर जब डालें तो छह घटनाएं singh rashi वालों के साथ में साल 2023 में होने वाली है। वो क्या होंगी इसके बारे में चर्चा करेंगे। सर्वप्रथम साल 2023 की एडवांस में भी सभी singh rashi वालों को हार्दिक शुभकामनाएं। माता रानी उनकी खुशियों से झोली भर दे, यही मेरा आशीर्वाद और मेरी शुभकामनाएं। और मित्रों, बहुत से singh rashi वाले कहेंगे गुरुजी आपके बालों का क्या हुआ, वो तो लंबे हुआ करते थे। तो मित्रों, मैं बताना चाहता हूँ कि एक महीने पहले मेरे चाचा का स्वर्गवास हो गया है, जिसमें जिसके तहत ये बाल कटाने पड़ गए। आप समझते हैं हिंदू सनातन संस्कृति क्या है, उसमें बाल कटाने पड़ते हैं, तो वो कटा दिए हैं। चलिए आप बात कर लेते हैं कि पहली घटना क्या हुई। देखिए, singh rashi की जो वार्षिक कुंडली है वो कहीं ना कहीं तृतीय भाव से शुरू होती है, यानी तृतीय भाव में केतु विराजमान है। यानी कि देखा जाए तो वैसे ये स्वास्थ्य, ये जो साल है आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा ही रहने वाला है, लेकिन तृतीय भाव कान का होता है, यानी कि कान से संबंधित परेशानियां आपको ज़्यादा रहेंगी। या तो आप कान के कच्चे हो जाएंगे, लोगों की बातों में आने लगेंगे, तो ये ना करें, या फिर कान से संबंधित परेशानी होंगी, लोग आपको भड़काने की कोशिश पूरी की पूरी करेंगे, तो किसी की बात कानों से ना सुने, याद रखिएगा, वो नुकसान करेंगे। और जनवरी से लेकर और अप्रैल तक देखा जाए तो भाई बहनों के लाइफ में, उनके करियर में थोड़ा संघर्ष रहेगा। यानी जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, ये जो चार महीने भाई बहनों के करियर में, काम में रुकावटें रहेंगी, उसके बाद समय सही है। दूसरी घटना के बारे में बात करें तो दूसरी घटना क्या हो रही है, बुध आदित्य योग पंचम भाव में बन रहा है, यानी इस वर्ष singh rashi का खेल के अंदर या किसी एडवेंचर के अंदर शौक रहेगा, यानी कि आपका एक अजीब सा शौक जागृत हो जाएगा। या तो आप कुछ गेम खेलने लगेंगे या आप कुछ ना कुछ एडवेंचरस चीज़ के शौकीन हो जाएंगे साल 2023 में। साथ ही साथ संतान की उन्नति वाला वर्ष रहेगा। अगर singh rashi वाले बड़े हैं, उनकी संतान है, तो संतान आपकी विद्या में मेडल अवार्ड जीतने वाली है। संतान का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन साल 2023 में आपको हैरान कर देगा। साथ ही साथ विद्यार्थियों की बात करें, और विद्यार्थी वो जो मेडिकल क्षेत्र में जाना चाहते हैं या फिर वो विद्यार्थी जो सरकारी नौकरी चाहते हैं, तो साल 2023 गोल्डन रहेगा। इसमें आपका एग्ज़ाम क्रैक करने का, नौकरी पाने का सबसे ज़्यादा योग है, क्योंकि पंचम भाव में सूर्य और बुध साक्षात विराजमान है। साथ ही साथ तीसरी घंटा घटना के बारे में बात करें तो शुक्र और शनि आपके छठे भाव में बैठे हैं। तो यहाँ पर छठे भाव में जो वार्षिक कुंडली में बैठे हैं सिंह राशि वाले, ध्यान से सुने तो शुक्र तो आपको अच्छा रिजल्ट देगा पूरे साल भर, शनि जो है बुरा फल देगा। चलिए सबसे पहले मैं बुरा ही बता देता हूँ। शनि के कारण देखा जाए मार्च से लेकर नवंबर तक आपके हाथ पैरों या जोड़ों में दर्द रहेगा, अचानक गिर के आपको मोच लग सकती है और कर्मचारी से आप परेशान रहेंगे या आप अपने जूनियर से आपके झड़प होंगी, वाद विवाद रहेंगे, जूनियर आपकी बात नहीं मानेंगे, जूनियर आपका काम खराब करेंगे। तो देखा जाए मार्च से लेकर और नवंबर तक आप परेशान रहने वाले हैं। लेकिन जो शुक्र है, शुक्र भी छठे भाव में बैठा है, तो नौकरी में देखा जाए डबल पद प्रमोशन के भी योग बनते हैं, यानी कि आपको डबल तरीके से पद प्रमोशन मिल सकता है। वो कैसे मिलेगा ये तो आप मुझे साल के बाद ही बताएंगे। वैसे तो यूट्यूब और फेसबुक में अनेकों लोग भविष्यवाणी करेंगे, मेरी भविष्यवाणी आप नोट करके लिख लें, लिख लें आप इसको, और बाद में जब साल ख़त्म होगा ना तब आप ये लिखें, पहले ना लिखें जनवरी में कि ये चीज़ें सही नहीं होती, पहले आप अनुभव करें उसके बाद मुझे बताएं कि मेरी बातें कितनी सही है। बहुत सी ऐसी भविष्यवाणियाँ जो आपको हैरान कर देगी, जैसे कि ये डबल नौकरी वाली। आपका शुक्र जो छठे भाव में बैठा है सिंह राशि वालों, तो डबल पद प्रमोशन या डबल धन लाभ दे रहा है। अब वो कैसे दे रहा है I don't know, वो आप बताइएगा। करियर की गति साल 2023 में जेट स्पीड की तरह रहेगी, चाहे आप नए न्यू कमर हैं, एक्सपीरियंस है, आपको पद धन की बहुत ज़बरदस्त वृद्धि होगी। दाम्पत्य जीवन में भी आपके खुशखबरी प्राप्त होगी, यानी मैरिटल लाइफ, प्रेमी प्रेमिका लाइफ बहुत अच्छी चलने वाली है। कहीं ना कहीं गुरु अष्टम भाव में बैठा है, चौथी घटना है, गुरु अष्टम भाव में बैठा है, तो जो भी आपके पार्टनर हैं, पार्टनर का मतलब मैरिज पार्टनर और लव पार्टनर, जो भी आपके पार्टनर हैं उनके परिवार से आपके रिलेशन बहुत अच्छे होंगे। तो जो लव मैरिज करना चाहते हैं तो उनको साल 2023 में अपने पार्टनर से अपनी फैमिली को इंट्रोड्यूस कराना चाहिए ताकि जल्दी हाँ हो जाए। याद रखिएगा ये साल सर्वश्रेष्ठ है। और पार्टनर के परिवार से आपके पार्टनर को कोई ना कोई धन मिलेगा। साथ ही साथ गुरु जो अष्टम में बैठा है तो आपका लोन और कर्जा भी साल 2023 में उतरने वाला है, उतरने के योग बन रहे हैं। साल 2023 में शेयर या कृषि के काम में भी आपको लाभ होगा और किसी कंपनी में आप इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं, ऐसा योग नज़र आ रहा है। साथ ही साथ धन कमाने का भी नया रास्ता एक्स्ट्रा इनकम करने का भी सिंह राशि वालों को नया रास्ता मिलेगा। तो कुल मिला के जो बृहस्पति अष्टम भाव में वार्षिक कुंडली में बैठे हैं, ये तो मल्टीपल ट्रैक खोल रहे हैं और 2023 में। साथ ही साथ देखा जाए तो पांचवी घटना है, देखा जाए तो राहु और चंद्रमा नवम भाव में बैठे हैं, तो याद रखिएगा फरवरी से लेकर सितंबर 2023 से 23 तक माता पिता को स्वास्थ्य संबंधी कष्ट रह सकता है। साथ ही साथ माता पिता का स्थान परिवर्तन होगा और वो स्थान माता पिता को सूट नहीं करेगा हेल्थ की वजह से। इस वजह से फरवरी से सितंबर देखा जाए माता पिता के हेल्थ के लिए कष्टकारी रहने वाला है साल 2023।
जय माता दी राकेश जी, मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ कि आपका जो अपना खुद का अनुभव है वो कैसा रहा, थोड़ा बताइए।
बहुत अच्छा हमारा अनुभव है, बल्कि हम तो पंडित जी के साथ पिछले मोर देन पंद्रह साल से जुड़े हुए हैं, ज़्यादा बीस साल के जुड़े हुए हैं।
नहीं ज़्यादा ज़्यादा।
जी।
हमने बहुत सारे जो भी हमने अपने परिवार में जब भी कोई मौका हमें किसी काम के लिए होता तो हम पंडित जी से ही सलाह करते हैं और हमारे बच्चों की सारी कुंडली भी इनसे बनवाई है और बाकी
हाँ जी। हाँ।
काम सफल भी हुआ है।
सभी हुए हैं, इसीलिए हमारा विश्वास बहुत बना हुआ है यहाँ।
जी। अच्छा।
वो जो भी काम हम करते हैं इनसे सलाह से ही करते हैं और वो बिल्कुल ठीक होता है, एक्यूरेट होता है, इसलिए हाँ बिल्कुल बिल्कुल हाँ वो कर इन्हीं से मतलब हाँ रिजल्ट है।
जी। चलो, गुरु जी जो भी उपाय बताते हैं या कोई पूजा बताते हैं वो सारा आप करते हैं और उसी का ही अच्छा रिजल्ट मिलता है।
अभी हाल ही में मेरे बेटे के बारे में भी इन्होंने बोला था कि वो आप से पूजा कराएं, पूजा कराएं, अब वो कर रहा है काम और दिल भी लग रहा है उसका।
हाँ हाँ। पूजा कराई थी। हाँ। जी जी।
हाँ हाँ
हाँ, अभी कुछ समय पहले
जो आपने कहा था।
हाँ तो हाँ हाँ
हाँ जी जी, पूजा कराए थे, कुछ रत्न भी पहनाए थे शायद पन्ना।
हाँ, रतन भी पहनाया है।
तंत्र पता ना है,
हाँ हाँ।
हाँ हाँ।
पूजा भी कराई, सब ठीक है अब।
जी।
अब आगे से तो बहुत फ़र्क है,
अच्छा
हाँ फ़र्क है
बहुत।
अच्छा, चलो।
काफ़ी और विश्वास हमारा।
जी जी बिल्कुल।
अब छठी घटना के बारे में बात कर लेते हैं तो वार्षिक कुंडली के अनुसार मंगल दसम भाव में साल 2023 में बैठा है। व्यापारी वर्ग जो अपना काम करते हैं, फैक्ट्री चलाते हैं, दुकान चलाते हैं, उनके काम को बढ़ाने वाला साल रहेगा साल 2023। कुछ इन्वेस्टमेंट के भी योग आपके बनते हैं, यानी कि पैसा कमाएंगे, मशीन खरीदेंगे या शोरूम खरीदेंगे या प्रॉपर्टी खरीदेंगे या रेनोवेशन कराएंगे, तो कुल मिला के पैसा भी कमाएंगे और काम में लगाने वाले भी हैं। और अपने ब्रांड का जो लोगो होगा उसमें भी आप कुछ चेंज करने वाले हैं, नाम में परिवर्तन, ब्रांड के कलर में, लोगो डिजाइन में भी परिवर्तन करने वाले हैं। तो कुल मिला के व्यापारियों के लिए साल 2023 बहुत पैसा कमाने वाला साल रहेगा और बहुत सारी चीज़ें खरीदने वाला साल भी रहेगा। तो मित्रों इस कार्यक्रम में बस इतना ही। अगर ज़्यादा जानकारी चाहिए तो seven two one zero one two four two eight nine इस पे आप आंख बंद के बंद करके नाम, date of birth, time of birth भेजें और मुझसे कंसल्टेंसी लें कि साल 2023 में आपका क्या करना चाहिए, क्या मंत्र होगा, क्या पूजा पाठ, क्या स्टोन धारण करना चाहिए, ये भी कर लीजिए, इससे और फायदा होगा। तो मित्रों इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, जय माता दी।